हर्दा जिले की खिर्गियों जन्पत पंचाइट की ग्राम रहे टागला में ग्रामिणों को एक और बड़ी सोगात मिलने जा रही है जुसका शुपारम विगत दिवस शेत्र वधाय के हातों हुआ है शेत्र जनता यहां पिछले लंबे समय से भवन निर्माण की मांग कर रह शुक्रवार को ग्राम पंचाइट भवन का वधायक संजज शाह ने भूमी पुजन किया इसवसर पर जन्पत पंचाइट अध्यक्ष जगदिश प्रसाथ सुलंकी मंडल अध्यक्ष मनिश मांगुले भाच्पानेता भूला शंकर कुश्वा सरपंच गंगा वीशन सच्च पंचाइट भवन के साथ विधायक वा अन्य जन प्रतिनी ध्यों ने यह अन्य छे गाओं में भी अलग-अलग विकासकार्यों का भूमी पुजन किया है वही सड़क निर्मान तो कहीं पूल्या निर्मान सहित अन्य निर्मान कारे श्रंखला में शामिल किये गए थे अज़ पंचाइद भवन का पूर्ण पूजन है और आज सतत हमारे पांचे गवं में दो रहा है और कहीं आंगनवाडी है कहीं रोड है कहीं पंचाइद भवन है कहीं पुलिया है ऐसा जो विकास कारी की एक दिरंतर चलने वाली प्रक्रिया और उसमें आज हम एक शंकलावत पूलिकिंट बुजन करने जा रहे हैं हमारे साथ में धान प्रदेशी मोगा ने देखने को मिल रहा है और उसके गवापुरे गाओं के सभी प्रत्रक्ष दरशी यहां पर मोचब लेकर क्या तेजारिया की जारी है निशितिया दिवासी वर्क के लोगों के लिए और हम सभ और हमको आधिवासी वर्ग को गोर्वानवित होने का दिन है कि हमारे बीच में भगवान बिर्शा मुंडा की जहनती मनाने के लिए हमारे लोकप्री नेता और प्रधान मंत्री जी हमारे सब के बीच में बोपाल आ रहे हैं और 15 तारिक को हम सब को लेकर जाना है अपने जिले से भी लगभग 12,000 का टार्गेट हमनों लिया है आधिवासी भाहियों को लेकर हम बोपाल जाएंगे और बड़ा उत्सा का महोले आ दीजी नहीं किये और इसलिए हम सब उनको धन्यवाद राभर रक्त करने के लिए और भगवान बिर्समुंडा की जैनती मनाने के लिए हम सब बोपाल जा रहे हैं वही प्रधान मंत्री नेत्र मोदी के बोपाल दौरे और यहां आधिवासी समधाय की वी नेता श्री बिर् दोपह न्यूस के लिए हर्दा से सुनिल मालाकार की रिपूर्ट